आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है और ये इसका जो टॉपिक है वो है वेद Shastron Ki Ninda, Devi Devtaon Ki Ninda, Devtaon Mein BHED BUDDHI, 86 Narak कुंड। मुझे इसमें जो बातें मैं बताने जा रहा हूँ वो ये कि जो Shastron Ki Ninda लोग करते हैं ये मन में क्यों आती है, और वेदों की निंदा क्यों करते हैं, Devi Devtaon Ki Ninda क्यों करते हैं, देवताओं में अलग अलग भेद बुद्धि क्यों रखते हैं कि ब्रह्मा जी अलग, विष्णु जी अलग और शिव जी अलग, ये सब अलग हैं, माता अलग हैं, गणेश जी अलग हैं। ये जो भेद बुद्धि है ये कहाँ से क्यों आती है, और अगर आती है तो सही है या गलत, तो उसके बारे में चर्चा करूँगा। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, क्योंकि इस तरीके की भ्रांति आज के समय में बहुत ही नॉर्मल बात है ये। उसका जो कारण है वो मैंने कई वीडियो में बताया भी है कि समय का प्रभाव है। 227 नंबर का कलीबादा वाला वीडियो देखिएगा, असुर असुर वाले जो प्लेलिस्ट है उसको देखिएगा। इस समय के लिए आपको बता रहा हूँ। 195 नंबर का देखिएगा, राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं, रक्त और मज्जा अन्न का तो करते ही हैं। और 236 नंबर का सहसा विश्वास आज के समय में नहीं करना चाहिए, किसी भी इंफॉर्मेशन पे, किसी भी चीज़ पे नहीं करना चाहिए, सहसा नहीं करना चाहिए, सडन नहीं करना चाहिए। कुछ ना कुछ जांच परख जरूर करनी चाहिए अपने लेवल पे, जो भी अपनी क्षमता हो। नहीं तो क्या होगा, उससे अनिष्ट का प्रवेश होता है। ये बात मैंने 236 नंबर के वीडियो में बताई है। 223 नंबर वाले वीडियो में बताई है कौन से ऐसे कार्य होते हैं जिनसे अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश जीवन में होता है और प्रतिदिन होता है। उनको जानना बहुत आवश्यक है। और उनको भी रोक दिया जाए तो बहुत सारे अनिष्ट जो है अपने जीवन में जो हम स्वयं में लाते हैं उससे बचा जा सकता है। नहीं तो फिर यही है कि फिर सौभाग्य वाले सौभाग्यशाली साधनाएं ढूंढते रहो कि उन, उनके कितने स्टेप्स होते हैं, कितने प्रकार होते हैं और कैसे करी जाती हैं, उसी में दिमाग लगा रहा है। लेकिन साथ साथ जो है जो है नित्य जो है अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश स्वयं में अपने कर्मों द्वारा कराते रहते हैं। ये बातें जो है 223 नंबर वाले वीडियो मिलेंगी। और ये सब बातों के साथ में ये जो वीडियोज़ हैं इनके साथ में अन्य और वीडियोज़ आपको प्लेलिस्ट में मिलेंगे, खतरे डेंजर्स ट्रैप्स वाले प्लेलिस्ट में मिलेंगे। तो ये तो एक बात हुई कि समय को जब तक हम जानेंगे नहीं तब तक हम किसी भी इंफॉर्मेशन में फ़िल्टर आउट नहीं कर सकते, वो सही है या गलत है। इतना तो निश्चित है। अभी जितने वीडियोज़ आप देख लेंगे जो मैंने आपको अभी बताए, तो इतना समझ में बात आ जाएगा कि आज का समय जो है वो उस प्रकार का है कि यहाँ पे आसुरी शक्तियाँ बहुत बलवान हैं। अब वो आसुरी शक्तियाँ अदृश्य रूप में और मनुष्यों को लेकर वो खिलौने के रूप में खेलती हैं। ये सब बातें जब वीडियो देखेंगे और बातें आपको समझ में आएंगी।
और इसलिए जो है आज के समय में कोई भी हर जिसको कहना चाहिए मस्तिष्क पे, मन पे पूरा दबाव बना रहता है और वो प्रेरित करती हैं गलत जो शक्ति, ये शक्तियाँ होती हैं, जो आसुरी शक्तियाँ कि गलत कार्य करो जिससे पुण्य नष्ट हो, और वो पुण्य जब नष्ट होने लग जाएंगे तब उनको और ज़्यादा जितने होते जाएंगे उतने ज़्यादा इनका प्रभाव बढ़ता जाएगा आसुरी शक्तियों का। और फिर वो मनुष्य को जो है जैसा उसकी, जैसी इसकी, जैसे उसको यूज़ करना होगा, जिस लेवल पे होगा उसी हिसाब से उसको मानव से दानव में कन्वर्ट करती है। ये बातें मैंने दो सौ पंचानवे नंबर वीडियो में बताई है, मानव से दानव विकास में बाधक दानवी शक्तियाँ। और तीन सौ नंबर वाले वीडियो में बताई है दानव बराबर अशुभ शक्ति मूर्ख बुद्धि। मूर्ख बुद्धि इसलिए कि वो गलत काम कर रहा है, वो करते हैं और उनको गलत बात का कार्य को करने में भी समझ में नहीं आता है, तभी तो वो गलत काम करते रहते हैं। और किसका विनाश करते हैं, लगेगा कि वो और लोगों को विनाश तो कर ही रहे हैं, लेकिन अपना सबसे ज़्यादा विनाश करते हैं। ये बात अगर आप देखना चाहेंगे तो प्लेलिस्ट में आप मृत्यु नरक श्राद्ध पितृदोष वाले सीरीज़ में देखिएगा कि जो इस तरीके से दानवी शक्तियों से जो ग्रस्त व्यक्ति हो जाते हैं और गलत काम करते करते उनको जो है इस तरह से उनको दानवी शक्तियाँ धकेल देती हैं नरक की यात्रा में, जो कि मृत्यु के बाद में ही उनको बात समझ में आएगी। जीवित जागृत जागृत तो समझ में आएगी नहीं क्योंकि दानवी शक्तियों का प्रभाव रहेगा इसलिए। और ज़्यादा अगर केस ख़राब हो गया, जो कि मैंने दानव मानव से दानव वाली जो आपको वीडियो में बताया दो सौ पंचानवे नंबर में, ज़्यादा केस ख़राब होगा तो हो सकता है वो मनुष्य की, उस मनुष्य की ओरिजिनल आत्मा को भी बाहर कर दें, दानवी शक्तियाँ उसके शरीर में प्रवेश कर जाएँ और फिर अपना तांडव करें। ये एक्सट्रीम केस में होता है। और ये लेकिन ये सब बातें जब आप वीडियो देखेंगे तो बात समझ में आएगी। यही सारे रीजंस होते हैं बिन अलग प्रकार की भ्रांतियों के, आपस में लड़ाई झगड़े के या अपराध के। अपराध कोई जन्मजात अपराधी नहीं होता है, ये बात मैंने दो सौ चौरानवे नंबर वाले वीडियो में बताई है। ये सब बातें जब समझ में आ रही है तो आज के समय में विशेष रूप से इस सब बातों को समझते हुए कि अपने कर्मों के ऊपर बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि कर्म जो होते हैं, तो मैंने बताया कि कर्म का एक बंधन होता है, एक माया का होता है, एक अहंकार का होता है। ये तीन बंधन होते हैं। किसी भी आत्मा को उसको काटने ज़रूरी होते हैं, तभी उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है। कर्म और माया के बंधन स्वयं काटे जाते हैं साधना के द्वारा, और अहंकार का बंधन अंत में भगवान स्वयं काटते हैं। एक तो ये बात मैंने बताई है, ये वीडियो आपको शायद मिलेगा आपको संसार की रचना भाग में, ये वीडियो नंबर चार में मिलेगी बात आपको। लेकिन जब इसमें कर्म के बंधन की बात आती है तो कर्म के बंधन काटने के लिए हमको कर्मों के बारे में भी तो कुछ जानकारी होनी चाहिए। वही एक रीज़न है कि मैं कई सारे वीडियोस मैंने कर्मों की लॉ ऑफ कर्मा के ऊपर बनाए हैं, और कर्मों को विशेष रूप से ध्यान देना जरूरी है। केवल साधना करते रहो लेकिन कर्मों पर ध्यान न रखो तो गलत काम करो भी, साधना भी करो। तो फिर उसके लिए एक वीडियो मेरा बना हुआ है दो सौ टू नाइन्टी वन, दो सौ इक्यानवे ब्रह्म राक्षस, कि वो व्यक्ति जो है गलत काम भी करता रहे, साथ साथ साधना भी करता रहे, धर्म कर्म कांड करे, तीर्थ यात्रा करे, सब कुछ करे, लेकिन साथ साथ गलत काम भी करे तो वो ब्रह्म राक्षस बनता है। उसको कोई बचा नहीं सकता उसको ब्रह्म राक्षस बनने से, या फिर ब्रह्म राक्षस के प्रभाव उसके पास आते चले जाएंगे और ब्रह्म राक्षस को घेर लेंगे।
क्योंकि वो एक तरीके से उनके जैसे ही हो गया वो तो फिर वो खेल खिलौने के तरीके से उसके शरीर को, मन को, बुद्धि को, जीवन को खेलेंगे और उससे अपनी इच्छा की पूर्ति भी कर सकते हैं वो। ये बात दो सौ इक्यानवे नंबर वीडियो में समझ में आएगी। तो कर्म और कर्मों को, कर्मों के खेलों को, कर्म के संबंधों को, कर्मों के जाल को या कहीं एक कर्मों के रहस्यों को समझना बहुत ज़रूरी है। तो वही एक रीजनिंग है मेरी जो बहुत सारे मैं वीडियोज़ कर्मों के ऊपर बना भी रहा हूँ। और उसमें बात यह है कि जो जितने भी वीडियो मैं बना रहा हूँ वो प्रामाणिक रूप से जो कि वेदों की संहिताओं में हो, शास्त्रों में हो या सच्चे योगी जो है उनकी बातों पर आधारित हो, जिससे कोई कन्फ्यूज़न होने का चांस ना रहे। क्योंकि आज के समय में ये भी एक बहुत बड़ा एक ट्रैप है कि गलत इन्फॉर्मेशन मिल जाए इस तरीके की जो कि आध्यात्मिक रूप से इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो भी गलत है, तो गलत दिशा में चले गए। उसके बारे में आप मेरे कई वीडियो देखेंगे कि अपूर्ण गुरु के बारे में मेरे वीडियो बने तीन सौ छः, तीन सौ आठ वाले, या दो सौ टू फिफ्टी सेवन मिला है, दो सौ सत्तावन गलत मंत्र के खतरे आप देखेंगे। ये सब बातें मिलेंगी कि किस तरह से गलत साधनाओं के द्वारा या गलत व्यक्तियों के पास जाके अपने जीवन को भी नष्ट करने की ये जितनी आसुरी शक्तियाँ वो भी खेल करती हैं। तो उसमें अपने कर्मों पे अगर ध्यान कोई दे रहा है और साधकों साधकों को विशेष रूप से देना भी चाहिए, तो उससे वो फिल्टर आउट कर लेंगे कि उनके पास आसुरी शक्तियों का प्रभाव है कितना। अगर जो बातें मैं बता रहा हूँ अगर वो लक्षण आ रहे हैं तो इसका मतलब आसुरी शक्तियों का प्रभाव आ रहा है, तो उनसे बचाव के भी इंतजाम करने चाहिए। वो सब भी मैं बातें उपाय में कई वीडियोज़ में मैंने बताई भी हैं। तो फिर भी इस, इस वीडियो में जो यह है वेदों वेदों की और Shastron Ki Ninda करने वाले लोग, Devi Devtaon की निंदा करने वाले लोग, देवताओं में भेद बुद्धि रखने वाले लोग, वो एक छियासी प्रकार के नरक कुंड होते हैं, उनके अंदर में उनकी यात्रा होती है, वो मृत्यु के उपरांत होगी। जब तक वो जीवित जागृत अवस्था में है, अपने मनुष्य शरीर है उनका, अभी मृत्यु नहीं हुई है, तब तक वो अगर इस तरीके से काम करते हैं तो ये तो होगा कि अज्ञानतावश कर रहे हैं, तो अज्ञानतावश कर रहे हैं, लेकिन एक बार हो गई, दो बार हो गई, चलो ठीक है, नहीं समझ में आती कोई बात तो उसके लिए स्टडी कर लो। लेकिन अब स्टडी भी नहीं करना चाहते हैं, और <clears throat> जहाँ भी जो इस तरह की जो स्क्रिप्चर्स हैं, शास्त्र हैं, उनको भी नहीं देखना है, बस उनको निंदा करनी है कहीं से। वो भी कहा है कि खुद में भी नहीं पढ़े। बात क्या है कि शास्त्रों को समझना है तो उनको पहले पढ़ना पड़ेगा, फिर उनको करना पड़ेगा, यानी फिफ्टी परसेंट करना है, फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट पढ़ना है, फिफ्टी परसेंट करना है, Sadhana करनी है। अब फिफ्टी परसेंट पार्ट किया, एक तो पढ़ा, अब वो भी पढ़ा भी नहीं पूरा, वो भी आधा अधूरा पढ़ा, ऊपर से टीका टिप्पणियाँ इधर उधर से पढ़ ली, पता नहीं कहाँ कहाँ की पढ़ ली, जिन्होंने उनकी टीका टिप्पणियाँ पढ़ ली, जिन्होंने कभी जीवन के अंदर में पूरे शास्त्र तक नहीं पढ़े और ना शास्त्र पढ़े ना करे, और उनकी टिप्पणियाँ पढ़ ली तो वो समझ में आएगी नहीं। अब वेदों की संहिता में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, उनके ऐसे ऐसे उनको अगर उनको सीधे सीधे उनको केवल ट्रांसलेशन ही देख लिया जाए तो कई बार समझ में नहीं आएगा कि इसका मतलब क्या है। लेकिन जब उस बात को समझ के, उस सूक्त को समझ के और उसके बाद जब उसकी Sadhana करी जाएगी तब बातें और गहराई समझ में आती, क्योंकि वो जो सूक्ष्म दृष्टि होती है और देवतागण जो होते हैं जिनका वो सूक्त होता है वो उसी को देते हैं।
मतलब ये आना चाहिए, एक मेरा वीडियो बनाया हुआ है धर्म के ऊपर में, जो धर्म ज्ञान के ऊपर में वीडियो बना हुआ है, उसको आप देखिएगा उसके अंदर में कि मैंने बात बताई हुई है कि जो धर्म का, धर्म चीज़ होता है, धर्म का मतलब ही होता है वो ब्रह्म ज्ञान। ये वीडियो नंबर है तीन सौ तेरह, धर्म ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान, सृष्टि का ज्ञान, देवलीला का ज्ञान। तो अगर धर्म का ज्ञान करना है तो फिर तुम ब्रह्म का ज्ञान भी होना चाहिए। ब्रह्म का ज्ञान होगा कैसे? बिना साधना के हो सकता है क्या? किसी को हुआ आज तक बिना साधना के धर्म में ब्रह्म का ज्ञान? पॉसिबल ही नहीं है। यानी ब्रह्म ज्ञान के लिए साधना करनी पड़ेगी, अब साधना वो करेंगे नहीं तो, तो धर्म का ज्ञान होने वाला नहीं। तो फिर ऊपर ऊपर जो होता है वो लहरों की लहरों जैसे होती है समुद्र की, उनको देखते रहेंगे, उसमें जो गंदगी बह रही है, अच्छी चीज़ें बह रही हैं वो देख रहे हैं, लेकिन समुद्र की गहराई में नहीं जा रहे, क्योंकि समुद्र में कभी उतरे ही नहीं। समुद्र में उतरने का मतलब ये हुआ कि गहरी साधनाएँ करी जाएँ। तो वो बात मैंने उस वीडियो में बताई हुई धर्म के ज्ञान में, आप देखिएगा उसे। तो ये कि शास्त्र जो होते हैं उनको समझना है, उसके लिए एक विशेष रूप से मैंने वीडियो बनाया है, देव ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति, ये देखिएगा वीडियो नंबर सात। और तब आपको बात समझना कि शास्त्र क्या है, उसमें क्या चीज़ें बताई गई हैं। उसी में से ये बात जो बताई गई है, वेदों की Shastron Ki Ninda करने वाले, देवताओं की निंदा करने वाले, देवताओं में भेद बुद्धि रखने, देवताओं में भेद बुद्धि रखने वाले, वो छियासी प्रकार के नरक कुंड होते हैं, वहाँ जाते हैं। नरक कुंडों के बारे में मैंने बताया हुआ है कि नरक में जाने का जो मेन कारण क्या होता है कि अशुभ कर्म का फल होता है वो, यानी कि जो अशुभ कर्म का फल होगा तभी वहाँ कोई नरक में जाएगा। तो वेद Shastron Ki Ninda, देवताओं की निंदा, देवताओं में भेद बुद्धि, ये सब बातें जो हैं, ये जो होता है नरक नरक की यात्रा कराने के लिए पर्याप्त होती हैं। अज्ञानता की कोई बात हो सकती है कि किसी को नहीं पता है, जैसे छोटे बच्चा है उसको नहीं पता है कि इधर की गाली दे रहा है उधर गाली दे रहा है, तो उसको समझा दिया रहा है तो चुप हो जाता है। लेकिन ज्ञान देने के बाद में भी ना समझे, वो जिसको कहते हैं कि वो जिद में आ जाए कि नहीं मुझे तो ना समझना है, केवल बस निंदा ही करनी है, तो वो अशुभ कर्मों की श्रेणी में माना जाता है और वो नरक जाने का कारण बनता है। नरकों में अनेक कुंड होते हैं, इनका कार्य होता है पापियों को दुख देना, और ये अत्यंत भयानक होते हैं। और छियासी प्रकार के मेन कुंड हैं, इनकी देखभाल करने के लिए दस लाख अनुचर हैं और बहुत भयंकर होते हैं, हाथ में खड़ग होते हैं, दंड होते हैं, क्रोधी होते हैं, वो लोग क्रूर होते हैं और बहुत दंड देते हैं। और मरने के समय में जब मृत्यु आती है तो वो आकर रिसीव करते हैं उस व्यक्ति को, अपने साथ ले जाते हैं, फिर वहाँ भी नरक में ले जाते हैं। जो लोग नरक में कौन नहीं जाते हैं? जो शुभ काम करने वाले हैं, दयालु हैं, तपस्वी हैं, ब्रह्मचारी हैं, उच्च कोटि के देवताओं की साधना करने वाले हैं। जैसे उनके बारे में मेरे अथर्वशीर्ष के आप सीरीज़ देख लीजिएगा, उपनिषद अथर्वशीर्ष में पढ़े होंगे वीडियोस बहुत सारे। और या साधना करते करते ऐसी स्थिति आ गई है कि उन्होंने कभी भी एक बार भी अगर मान लीजिए इष्ट के दर्शन उनको हो गए हों तो उनको नरक की यात्रा नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि तब तक इतने पाप दोष उनके नष्ट हो गए होंगे कि कोई ऐसा बचेगा नहीं अशुभ कर्म उनके जीवन में कि वो नरक की यात्रा करनी पड़े।
तो मैं यहाँ पे बात बता रहा हूँ कि यदि दिव्य माँ, शक्ति, वेद, शास्त्र, पुराण, ब्रह्मा, विष्णु, शिव, गौरी, सरस्वती, मान लीजिए इन देवताओं, ये बड़े बड़े देवता हैं, इनकी कोई निंदा करता है नरक कुंड में जाएगा ही जाएगा वो। उसको, क्योंकि इसको इनकी इनकी निंदा करने का जो फल मिलेगा उसको, वो ब्रह्म हत्या का मिलेगा और वो वहाँ पे जाएगा नरक कुंड में, जो यातना होगी कई कुंडों में जा सकता है वो, वहाँ पे यातना भोगेगा। उसके बाद फिर सर्प योनि में जाएगा वो। अब सर्प योनि के बाद कहाँ जाएगा ये उसके डिपेंड करेगा, उसने कौन कौन से काम करें। हो सकता है कि बहुत सारी और पशु योनियों में जाए, कीट पतंगों की योनि में जाए, और या हो सकता है फिर एकदम ज़्यादा उसके बहुत बुरे कर्म और ना हो, कुछ निंदा करी तो उसको भोग, उसको दंड मिल गया, उसके बाद फिर मनुष्य योनि में आ जाए। ये अननोन होता है ये, ये यात्रा, ये दिव्य माँ की अपनी जो लीला है उसके अंतर्गत होगी और कर्मानुसार होगी। इसके बारे में चर्चा नहीं करना चाहिए और ज़्यादा इसके डिटेल में जानने का प्रयास भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये कर्मानुसार है, इसको जानने तो कोई लाभ भी बहुत ज़्यादा नहीं। केवल मोटी मोटी बातें जो शास्त्रों में लिखी उतनी जान लो। अगर मान लीजिए कोई श्री कृष्ण जो है, भगवान श्री कृष्ण के गुण संबंधी जो है, उनका जो संगीत हो रहा हो, मान लीजिए म्यूज़िक हो रहा हो, कुछ कीर्तन हो रहा हो, उसका उपहास करने लग जाए, तो सौ वर्ष तक वो अश्रुकुंड नामक नरक में जाता है। यहाँ पे भोजन में उसको अश्रु ही मिलते हैं और उसके बाद जब फिर वो नरक से निकलेगा तो तीन जन्मों तक चांडाल योनि में रहेगा। चांडाल मतलब होता है कि जो कि क्रिमेशन ग्राउंड्स में जो होते हैं, जैसे शमशान में, जो कि जो जो कहते हैं कि देह को जलाने में और वो उसमें जो मदद करते हैं, उस तरीके के लोग जो होते हैं वो चांडाल उनको योनि कहा जाता है। वो उस प्र, उस प्रकार की योनि में जाएगा वो तीन जन्मों तक। फिर जो देवताओं की निंदा करने वाला होगा वो सूची मुख नामक नरक में जाएगा। इसमें तीन युग तक रहता है, यानी देवताओं की निंदा को छोटी बात नहीं मानी जाती है। फिर मैं बात बार वही कह रहा हूँ कि इसमें वही बात जनरलाइज नहीं करनी है कि एक बार हो गई, दो बार हो गई, चलो नहीं समझ में आ रहा है या उस पर विश्वास नहीं तो पढ़ लो उसके बारे में। इतने सारे शास्त्रों में दी हुई हैं, वेदों की संहिताओं में चीज़ें दी हुई हैं और बहुत शास्त्रों में दी उनको पढ़ लो। लेकिन ना पढ़ रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं, केवल केवल ये निंदा ही कर रहे हैं उसको, और वो भी है, लगातार कर रहे हैं, तो वो वाले जो होता है अशुभ कर्म क्रिएट करता है। फिर ऐसा व्यक्ति जो देवताओं की निंदा करता है वो सूचीमुख नामक नरक में जाता है। सूचीमुख इसमें तीन युग तक रहता है। यहाँ पर उसके सभी अंग में छेद कर दिए जाते हैं उसको। ये बातें मैंने किसी एक वीडियो में बताई हैं, नरक वाले वीडियो में किसी में बताई हैं कि मनुष्य शरीर मरने के बाद में मनुष्य शरीर में सारे दंड नहीं मिल सकते, क्योंकि इतने सारे जो गलत काम कर दिए जाए उनके सारे दंड एक पॉसिबल नहीं है लाइफ स्पैन में। और बॉडी भी जो होती है, मनुष्य शरीर इतना स्ट्रांग नहीं होता है कि बहुत ज़्यादा यातना सह सके वो। तो मरने के बाद में उस आत्मा को जिसको दंड देना होता है, नरक की यात्रा करानी होती है, उसको विशेष प्रकार का एक शरीर दिया जाता है कि जो कि नष्ट भी नहीं होगा और उसको बहुत सारा कष्ट भी झेलने में कोई दिक्कत नहीं होगी, यानी कष्ट भी झेलेगा लेकिन नष्ट नहीं होगा। चाहे उसको खोलते पानी में डाल दें, खोलते तेल में भी डाल दें, लेकिन नष्ट नहीं होगा वो। लेकिन उसका जो कष्ट होगा वो भोगेगा वो शरीर। तो उस प्रकार का शरीर दिया जाता है। फिर उसको ये एक्सट्रीम टॉर्चर्स जो होते हैं वो 86 नरक कुंड में वहाँ पे ले जाया जाता है, जैसा जैसा उसने कर्म करे होते हैं। यानी कि अगर कोई व्यक्ति आज समझ ले, जो विशेष रूप से साधक लोग समझ लें कि मृत्यु के बाद क्या होने वाला है, तो इतनी जानकारी मात्र भी अगर मस्तिष्क में रहे तो अपने गलत काम नहीं करेगा। ये भी एक जानने का इसलिए एक इम्पॉर्टेंट है, जो कर्म फलों के सिद्धांतों को जानना चाहिए, लॉ ऑफ कर्मा को समझना चाहिए। जैसे आधा दिन है आधी रात है, जीवन को भी समझना है, मृत्यु को भी समझना है, मृत्यु के बाद में भी समझना है। तो मैं आपको मृत्यु के रात आगे की बातें बता रहा हूँ। अगर इसको नहीं समझाया गया तो पूरी बात कभी समझ में भी नहीं आएगी, पूरा सर्किट समझ में भी नहीं आएगा कि ये लीला हो क्या रही है। तो उसी दृष्टि से इन सब बातों को देखना है। तो देवताओं की निंदा करने से <clears throat> वो व्यक्ति जो है सूचीमुख नामक नरक में जाता है और उसमें तीन युग तक रहता है, तीन युग तक रहता है और वहाँ पर सभी उसके अंगों का छेद अंगों का छेदन किया जाता है। फिर उसके बाद में इतनी सारी जो दो दो योनियाँ हैं, बिच्छू और सर्प, इसमें सात जन्मों तक उसको भटकना होता है। अच्छा, फिर इसके बाद है जो भेद बुद्धि करने वाले लोग होते हैं, तो देवताओं में भेद बुद्धि करते रहते हैं कि विष्णु अलग है, राम शिव अलग हैं, राम अलग हैं, कृष्ण अलग हैं, और माता अलग हैं, गणेश जी अलग हैं, इस तरीके का नहीं। ये बातें अगर आपको और समझनी है तो एक मेरा वीडियो महाशक्ति वाला वीडियो है, उसको आप देखने का प्रयास करिएगा। और महाशक्ति का नंबर शायद मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन शायद दो सौ चौवन नंबर है। महाशक्ति रहस्य, देवी देवताओं का रहस्य, ध्यान रहस्य, ये सब मैंने उसमें बताया हुआ है। तो उसमें मैंने बताया महाशक्ति यानी कि देवी माँ माता नहीं, सारी संरचना सृष्टि की करिए। ये बात आपको और समझनी हो और गहराई से तो भगवान का स्वरूप शिव शक्ति बिंदु वाला वीडियो देखिएगा, वीडियो नंबर तीन। उसमें भी समझ में आएगी कि जब भगवान के मन में इच्छा उत्पन्न हुई सृष्टि करने की, तो उनकी शक्ति जो थी, जिनको महाशक्ति कहते हैं, आप उनका नाम जगदम्बा दे दें या जो दस महाविद्याएं उनको आप दे दें, उन्होंने सारी सृष्टि की रचना कर दी, सारी चीज़ें बता बना दी अपने ही द्वारा, अपने ही एनर्जी से। यानी हर चीज़ वही है, वो जब वही हर चीज़ है तो कैसे कोई देवी देवता के अंदर में विभेद भेद बुद्धि ला सकता है। भेद बुद्धि का मतलब ही यही है कि उस व्यक्ति को अभी तक ज्ञान ही नहीं हुआ है, साधना का वही भी सीढ़ी भी नहीं समझ में आई उसको। इस बारे में और डिटेल में जाना हो तो एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी नंबर का नवमुंडी रहस्य नाम के जो वीडियोस हैं उनको आप देख लीजिएगा। उसमें मैंने देवताओं के स्तरों के बारे में जानकारी दी है। लेकिन देवताओं के स्तरों का मतलब ये थोड़ी है कि वो अलग अलग सब हैं, वो सारी चीज़ें एक ही हैं। ये बात समझने के लिए मैंने आपको जो बात बताई वो वीडियो नंबर दो सौ चौवन देखिएगा, महाशक्ति रहस्य। तो जब सभी कुछ वही है तो इसलिए देवी देवताओं में भी भेद बुद्धि नहीं लानी है। ये सारे देवी देवता एक ही एनर्जी का रूप है, बस उनको कुछ विशेष रूप से विशेष कार्य करने के लिए एक कारण के रूप में उनको अलग अलग बना दिया गया, वो अपना अपना कार्य कर रहे हैं, इतना है बस। लेकिन हैं एक ही सारी एनर्जी, एक ही सब चीज़ें हैं। ये भेद बुद्धि का रहना भी एक एक अशुभ कर्मों का फल भी माना गया है। इसको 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 कर्म, इसको इस तरीके की बुद्धि होने का मतलब अशुभ कर्म भी जनरेट होते हैं और इसको ब्रह्म हत्या के बराबर समझा जाता है। ये मैं आपको बात शास्त्रों से बता रहा हूँ।
तो उसके लिए जो होते हैं, फिर उसके लिए भी जो है नरक की यात्रा करनी पड़ती है। अब जब ब्रह्महत्या है तो ब्रह्महत्या में क्या चीज़ है? कितने सारे, बहुत सारे होंगे जो कि ब्रह्महत्या की श्रेणी में वो कार्य माने जाते हैं। जैसे मैंने भी बताया कि जो देवताओं में भेद बुद्धि रखना, भगवती जो है या माँ दिव्य माँ है, इन के जो उनके शास्त्र हैं उनके प्रति जो है द्वेष बुद्धि रखना, जो वैदिक देवताओं का त्याग कर देना। वैदिक देवताओं में देखिए क्या आ रहे हैं, अग्नि आ रहे हैं, सोम देवता आ रहे हैं, इंद्र देवता आ रहे हैं, वरुण देवता आ रहे हैं। कितने देवताओं के बारे में मेरे वीडियोस बने हुए हैं, अब इनको इनको छोड़ ही दिया गया है। यानी आप बताइए कि यज्ञ हो रहा है, इसमें अग्नि जल रही है, लेकिन अग्नि तो जल रही है, अग्नि में आहुति डल रही है, लेकिन अग्नि देवता की Sadhana नहीं हो रही, उनको त्याग कर दिया गया। तो ये सब बातें जब अग्नि देवता के बारे में कोई रिस्पेक्ट ही नहीं हो, या सोम देवता के बारे में कुछ नहीं हो, इंद्र देवता के बारे में भी कुछ नहीं हो, वैदिक देवताओं का त्याग करना ये भी एक ब्रह्महत्या के बराबर में माना गया शास्त्रों में। पितरों के पूजन का परित्याग, कुछ ऐसे लोग भी होते हैं कि जो कि अज्ञानतावश ही कहना चाहिए या आसुरी शक्तियों से ग्रस्त होंगे, ऐसा हो सकता है, माना जा सकता है कि वो पितरों का पूजन ही नहीं करते, यानी कि उनको अपने श्राद्ध से कोई मतलब ही नहीं है, तो वो भी ब्रह्महत्या की श्रेणी में माना जाता है। ये सब करते हुए साथ में कोई निषिद्ध कर्म भी कर देंगे, जो कि ऐसे काम होंगे जो कि भ्रष्टाचार हो गया जैसे, और निषिद्ध कर्म बहुत सारे हो जाएंगे, उनकी चर्चा यहाँ नहीं कर रहा हूँ मैं, लेकिन वो सब अगर कर रहे हैं साथ में ये भी कर रहे हैं, तो वो भी सब, ये सब मिला के सब ब्रह्महत्या ही की श्रेणी में पहुँच जाते हैं। तो ये जो है, जो, जो वेद वचन होते हैं, जो वेदों में बातें लिखी रहती हैं, उनका भी अगर कोई उपहास करे तो धूम्र कुंड नामक नरक में जाता है। यहाँ धूम्र यानी धुएं, धुआं होता है, उसका आहार करता है। फिर मछली आदि जलचर योनियों में जाता है। वो मछली बनेगा या मछली से रिलेटेड जो भी जल में रहने वाले जो भी जलचर योनियाँ होंगी उसमें वो बन, वो बनेगा वो। ये लोग जो होते हैं वेद वचनों का उपहास करते हैं। तो ये विशेष रूप से ये वीडियो बनाने का मेरा यही एक विषय रहा कि ये कम से कम साधक लोगों को जो है इस तरफ सतर्क करना चाहिए, और यदि इस तरीके की बात मन में आती हो कभी भी तो सोचना चाहिए कि कोई आसुरी प्रवृत्तियों का प्रभाव पड़ रहा है तो उसके लिए Sadhana इत्यादि करनी चाहिए। और दूसरा, यदि कहीं इस तरीके की बात जनरेट हो रही हो कि कहीं से कोई से कोई व्यक्ति मजाक बना रहा हो या उपहास उड़ा रहा हो, तो इस तरीके की चर्चाओं से दूर रहना चाहिए, उनको सुनने का प्रयास नहीं करना चाहिए। जो कर रहा है वो अपना भोगेगा उसको, वो तो जो होगा उसके साथ होगा, उसके उसकी चर्चा यहाँ नहीं करनी, लेकिन उससे दूर रहना चाहिए ऐसे, क्योंकि वो बात क्या होती है, वो जो होता है, क्योंकि वो जो कर रहा होगा किसी ने अशुभ, वो अशुभ कर्म ही कर रहा है और साधक कर रहा है, Sadhana के द्वारा अशुभ काम कर रहा है, तो शुभ अशुभ का मेल होगा नहीं। और जो अगर उसके साथ में ज़्यादा मेल जोल रहा या उस तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट अट्रैक्शन रहा उसका, तो उसके शुभ कर्म को भी जो वो नष्ट होते चले जाएंगे और फिर Sadhana में गति नहीं आएगी। फिर यही होगा कि Sadhana बढ़ क्यों नहीं रही, हम Sadhana तो रोज़ कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ जो गलत लोगों से संबंध भी बने हुए हैं, यानी जो शास्त्रों के निंदक हों, देवताओं के निंदक हों, उनसे जो है दूर रहने के प्रयास करना चाहिए। उनसे ज़्यादा साधकों को तो विशेष रूप से दूर रहना चाहिए और ये अपने अंदर में करेक्ट करके रहना चाहिए कि देवताओं में भेद बुद्धि नहीं करनी। इसके लिए जो मैं आपको विशेष रूप से जो वीडियोज़ मेरे बने हुए हैं, जो पंचदेव के बारे में बने हुए, गणपति अथर्वशीर्ष का दो सौ तैंतालीस, दो सौ चौवालीस, नारायण अथर्वशीर्ष, दो सौ छियालीस देवी अथर्वशीर्ष, दो सौ सैंतालीस सूर्य अथर्वशीर्ष और दो सौ छिहत्तर शिव अथर्वशीर्ष। ये विशेष जो है पांच देवता बहुत इंपॉर्टेंट माने गए हैं शास्त्रों में। श्री यंत्र सामने रखना चाहिए घर में अपने। इसके लिए वीडियो भी मेरे बने हुए हैं। घर की ऊर्जा का संतुलन कैसे करना चाहिए, देवी देवताओं के चित्र, मंत्र, यंत्र, शास्त्र, पौधे, 312 नंबर का वीडियो है, इसको देखिएगा। इसको मैं बहुत सारी साधनात्मक जानकारी दी है, उसको करने का प्रयास करना चाहिए और इस तरीके की बातों से, निंदा से दूर रहने का अपना प्रयास करना चाहिए। और अगर यदि पैदा हो तो ये जो मैंने अथर्वशीर्ष बताया इनको पाठ करने करना चाहिए। और कोई भी एक जो माँ दिव्य माँ के कोई भी साधना करने का प्रयास करना चाहिए। अगर कोई नहीं है तो जो है जो महाविद्या साधना है उनमें से प्रयास करना चाहिए। जो मैंने 125 नंबर का वीडियो माँ तारा का बनाया उसको देखिएगा। और अठहत्तर नंबर का वैदिक सुरक्षा सूक्त कर उनका पाठ डेली करना चाहिए। तो यदि किसी नेगेटिव प्रभाव आ रहा होगा किसी आसुरी शक्ति का तो वो भी समाप्त होगा। और एक सौ छप्पन नंबर का कौन से मंत्र सुने, आसुरी शक्तियों से बचाओ, ये वीडियो भी बड़ा महत्वपूर्ण एक वीडियो है। और दो सौ इक्यासी नंबर का इंद्र वैदिक सूक्त भाग एक, ये वीडियो देखिएगा। ये उपाय की बात मैंने बताई कि यदि मन में बात आ रही है तो, तो अपने आप में ही जो नेगेटिव चीज़ें होंगी वो सब हटती चली जाएंगी। इस बात में बहुत ही सतर्क रहना चाहिए कि वेद Shastron Ki Ninda, देवी देवताओं की निंदा नहीं करनी है, देवताओं में बहुत वृद्धि नहीं रखनी है, नहीं तो जो होता है ये बहुत ही एक अशुभ कर्मों की श्रेणी में माना जाता है। और शास्त्रों के अनुसार ये छियासी नरक कुंडों की यात्रा भी करा देता है। तो ऐसी बात ना है, नहीं तो एक बार नरक में कोई व्यक्ति गया या नरक यात्रा करी तो सैकड़ों नहीं हज़ारों साल नष्ट हो सकते हैं। ये बातें तो खैर साधनात्मक है, साधक ही समझेंगे, वो भी एडवांस रूप में ही जब पहुँचेंगे तभी बात समझेंगे, नहीं तो सामान्य रूप से वातावरण भी ऐसा है कि नरक वरक की बातें तो बिल्कुल उपहास वाली बातें समझी जाती हैं या लोग समझ भी सकते हैं इसको। लेकिन साधकों को इस बारे में गंभीर रहना चाहिए कि ये बातें शास्त्रों में दी हुई हैं, इसलिए इनको गंभीरता से समझना चाहिए। एटलीस्ट इसमें इतना मानने से इतना नुकसान होगा कि गलत बात नहीं होगी, क्योंकि इस बात को मानने में कोई नुकसान भी नहीं है। किसी भी व्यक्ति को, देवी देवता तो बहुत बड़ी बात हो गई, किसी व्यक्ति की भी जबरदस्ती क्यों आलोचना करो, ये बात समझनी चाहिए। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।